लवाइजिये का योगदान। पदार्थ की प्रकृति को समझने का प्रयास सदियों से चला आ रहा है, लेकिन आधुनिक उपकरणों के अभाव में कई भ्रांतियाँ बनी रहीं। एक समय मान्यता यह थी कि एक पदार्थ को दूसरे में रूपांतरित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, जब कांच के बर्तन में अधिक मात्रा में पानी का आसवन किया गया, तब आसवन के पश्चात बर्तन में रेत जैसे कण पाए गए। अतः यह माना गया कि जल को बहुत देर तक गर्म करने पर वह मृदा में रूपांतरित हो जाता है। यह समझ हमारी आज की रासायनिक अभिक्रियाओं की समझ से भिन्न थी। लवाइजिये ने इसी प्रयोग को दोहराया। उन्होंने कांच के पूरे उपकरण को प्रयोग के पूर्व सावधानी पूर्वक तौला और पानी के आसवन के पश्चात पुनः तौला। उन्होंने देखा कि कांच के उपकरण के द्रव्यमान में कुछ कमी आ रही है और यह कमी उन रेत जैसे कणों के द्रव्यमान के बराबर है। तब वह पहचान पाए कि उस किस्म का कांच थोड़ा पानी में घुल जाता है और पानी के वाष्पित हो जाने पर उसके कण दाने के रूप में प्राप्त होते हैं। अर्थात वे यह निष्कर्ष निकाल पाए कि पानी का मृदा में रूपांतरण नहीं होता है। इसके बाद ही हम रासायनिक अभिक्रियाओं की आधुनिक समझ की तरफ़ बढ़ पाए।